देखें अब धियान से समझना कि hydrogen से आपको क्या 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 कोशन आज तक पूछे गए speedy का ये निचोर रहे सबसे हलका कुंसा है तो वह आपको याद रहोगै hydrogen जो है जो है सबसे हलका तत्व है पहला question,rike reaction दूशरा question आपको पुछा जाएगा क्या कि जो hydrogen का, ठीक है, कितने समस्थानिक होते हैं, तो आपको याद रखना है, तीन समस्थानिक, मैं फिर से बता रहो, एक भी point ऐसा नहीं है, जो मैंने खुद से यहां लिखा, यह सब आपको exam में आया हुआ है, आप मेरे थुरू अपने अंदर डाल लो, पूरी तरीके से, दे कितने समस्थानिक, तीन समस्थानिक, नाम क्या है, protein, nutrient and tritium, next, इसका कौन सा समस्थानिक है, कौन सा ऐसा isotope है, जिसमें आपका neutron नहीं होता है, तो याद रखना, जो आपका protein है, इसमें कोई neutron नहीं होता है, क्यों लिखते हैं, इसमें कोई भी आपका क्या होता है, neutron नहीं ह होता है ठीक है next इसका कौन सा ऐसा समस्थानिक है जो radioactive है तो आपको याद रखना है जो tritium होता है वो इसका radioactive होता है तो मैंने क्या बोला तीन इसके समस्थानिक है Proteum, Deuterium, Tritium पहला कोशन नेक्स इसका कौन सा समस्थानिक है जिसमें आपका Neutron जो है आपका नहीं होता है तो आपको याद दखना है कौन सा Neutron नहीं होता है इसमें तो आपको याद दखना है यह आपका सा इन्दन है जिसका सबसे सब्से ज्यादा कैले ऐलू है तो आपको यान अखने सब्से जादा है सब्सेजास केल स्टाना है किसड़ारिफिकına होता है वह हता है ऐफ आ Cop vision का है कैलोरीफिक दीक केलेफिक मैं दीक है है मैं में समझाएर में और पूछा जाए इसका कितना ब्रम्हांड में, ठीक है, कि पूरे ब्रम्हांड में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व है, कौन सा एलिमेंट है, तो याद रखेगा हाइड्रोजन, यहां में ब्रम्हांड का बात करो, अब थोरा question reverse करेगा वो, आपको पुछेगा, कि जो हमारा अर्थ करस्ट है, मतलब अर्थ क अंदर में, ठीक है, अर्थ करस्ट के भूपरपरटी, अर्थ करस्ट है, उसमें सबसे ज्यादा element कौन सा है, तो क्या बोलोगा, oxygen सबसे ज्यादा है, हमारे body के अंदर सबसे ज्यादा element है, oxygen सबसे ज्यादा है, बट पूरे ब्रम्हांड में सबसे ज्यादा element है, कौन सा तत् तो याद रखेगा के पूरा युनिवर्स में कुन सा सबसी जादा एलिमेंट है ज़तो है तो आप बोलोगे हाइड्रोजन है आपको याद रखना हाइड्रोजन बॉम किसा है तो अन-कंटरोल नुपिलियर फ्यूजर ठीक है ना विग्या सलेनं पर बेस्ट काम करता और याद रखेगा जो आपका एंजिर्जी निकलता है सन्न में कौन से फेनोमेना पर निकलता है तो सन्न में जो होता है उसने भी क्या होता है आपका nuclear fusion होता है next question आपको पूछा जाता है कि जो आपका sun है ठीक है sun में सबसे ज़्यादा कौन सा element पाया जाता है तो आप बोलोगे hydrogen next question आपको पूछेगा कि hydrogen का discover किस ने किया था तो Henry Cavendis ने किया था इतने questions at least आपको hydrogen से याद रखना है